स्वागत है। आइए देखते हैं सुभाष की बात।
बात की बात में याद आ जाती है कोई ना कोई बात, कभी जाहिर सी बात तो कभी राज की बात। बात देश की, दुनिया की, रीत की, रिवाज की, आवाम के हालात की, राजनीति की बिसात की, घात की, प्रतिघात की, शह और मात की। सुनिए सुभाष की बात।
छत्तीसगढ़ में जब प्रचंड बहुमत से कांग्रेस की सरकार बननी थी, तब छत्तीसगढ़ के चार बड़े नेता, जिसमें भूपेश बघेल, टी एस सिंहदेव, ताम्रध्वज साहू और चरणदास महंत दिल्ली गए। दिल्ली में राहुल गांधी के समक्ष मीटिंग हुई, सोनिया जी से भी मिले, क्योंकि कांग्रेस आला कमान चीजें तय करता है, और भूपेश बघेल ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। इसके बाद हवाओं में ये बात बहुत तैरती रही कि ये ढाई ढाई साल की सत्ता परिवर्तन की बात है, ढाई साल जैसे ही होंगे तो भूपेश बघेल बदल जाएंगे और टी एस सिंहदेव सत्ता में आ जाएंगे। जैसे ही ढाई साल नजदीक आने लगे और सत्रह जून के आसपास जब ढाई साल पूरे हो रहे थे, तो सोशल मीडिया पे ये बात बहुत वायरल की गई कि टी एस सिंहदेव अब मुख्यमंत्री बनेंगे और भूपेश बघेल हटेंगे। टी एस सिंहदेव ने खुद इसका खंडन किया। जो छत्तीसगढ़ के प्रभारी हैं पी एल पुनिया, उन्होंने भी इसका खंडन किया। और सत्रह जून के बाद जब खबरें पुनिया जी की तरफ से भी आ गई, टी एस सिंहदेव की तरफ से आ गई, तो मामला लगभग शांत हो गया कि अभी ऐसा कोई मामला नहीं है। इस बीच में सिंहदेव जी के और सत्ता के साथ एक जो झगड़े थे वो थोड़े दिखाई दिए, एक विधायक उनसे नाराज हुए, वो सदन से उठ के गए। इसको, इसको लेकर भी छत्तीसगढ़ में बहुत कुछ लिखा पढ़ा गया, सोशल मीडिया पे बहुत सी चीजें वायरल हुई। अचानक से आज जब राहुल गांधी ने टी एस सिंहदेव को और भूपेश बघेल को दिल्ली बुलाया, तो सोशल मीडिया में कल से ये बात चल रही कि अब ढाई ढाई साल का भूत फिर से उठ गया है और अब फिर से टी एस सिंहदेव को मुख्यमंत्री बनाने की बात हो रही है। आज फिर तीन घंटे की बैठक राहुल गांधी के साथ हुई और उस बैठक के बाद पी एल पुनिया जी ने मीडिया से कहा कि मुख्यमंत्री को लेकर ढाई ढाई साल को लेकर कोई बातचीत नहीं हुई है, इस तरह का कोई मामला नहीं है। छत्तीसगढ़ के विकास की बात हुई है, यहाँ से परिवर्तन, नेतृत्व परिवर्तन जैसी कोई बात नहीं है। टी एस सिंहदेव ने कहा कि कृषि की स्थिति और प्रदेश में अकाल की जो आशंका है उस पर हमने चर्चा की है। तो ये जो लोग आज दिन भर से, कल शाम से ये कवायद हो रही थी कि पता नहीं फिर से ढाई ढाई साल का जो भूत जगाया जा रहा था, उस पर जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं डॉक्टर रमन सिंह, उन्होंने भी चुटकी ली और उन्होंने भी कहा कि कहीं ना कहीं कोई मामला होगा तभी जो है ये इस तरह की बातचीत हो रही है।
बीच में जैसा कि सरगुजा के ही सीएम के एक समर्थक माने जाते हैं विधायक व्रतपत सिंह, उन्होंने जो आरोप लगाया था, बाद में उन्होंने माफी भी मांगी और उसके कारण थोड़ा सा एक माहौल गर्म हुआ था। पर छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल का जिस तरह से प्रभाव बढ़ा है, उनके जन्मदिन पे जिस तरह से लोगों ने देखा कि सारे विधायकों को उनको समर्थन है, वो जिस तरह से काम कर रहे हैं, जिस तरह जमीनी नेता हैं, जिस तरह की योजना वो एक के बाद एक ला रहे हैं, तो ये सब समझ रहे थे कि ये जो कुछ बातचीत है ये सोशल मीडिया की शोशेबाजी है या एक हाइप क्रिएट करने की कोशिश है। भूपेश बघेल ही के नेतृत्व में अगला चुनाव लड़ा जाएगा, जिसकी वो तैयारी उन्होंने अपने साथियों के साथ शुरू भी कर दी है। तो ये जो कुछ बातचीत कल शाम से आज लगातार होती रही, अब कहीं जाकर फिर से इस बातचीत में विराम लगा। फिर भी लोग अपने अपने ढंग से एक कवायद कर रहे हैं कि राहुल गांधी ने इन्हें क्यों बुलाया होगा, क्या बात की होगी, क्या समझाइश दी होगी। तो ये अभी हवाओं में है, चर्चाओं में है, अपने अपने ढंग से लोग अलग-अलग बात कर रहे हैं, चौक चौराहों पर, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर, अखबार के गॉसिप कॉलम में, सब जगह इस तरह की बात है। पर इन सब से परे 2024 के चुनाव में किस तरह से कांग्रेस आए, इसको लेकर भी लगातार मंथन हो रहा है। भूपेश बघेल एक के बाद एक नई योजना जिसमें वो गांव को अपने साथ जोड़ रहे हैं, किसान को अपने साथ जोड़ रहे हैं, शहरी क्षेत्र को अपने साथ जोड़ रहे हैं, तो वो सारी योजनाओं को लेकर वो लगातार काम कर रहे हैं। तो अब देखते हैं कि आने वाले समय में कांग्रेस और किन-किन एजेंडों पे जो उनका घोषणा पत्र था, जन घोषणा पत्र, उन पर क्या-क्या काम करती है। फिलहाल 17 जून के बाद अचानक से जो मामला फिर गरमाया था ढाई ढाई साल का, तो वो मामला आज पत्रकार वार्ता के बाद दिल्ली में जो पत्रकार वार्ता हुई है, जो पत्रकारों से चर्चा हुई है, उसके बाद उसने एक फिर विराम लिया। फिर भी कहीं ना कहीं लोग हवाओं में बहुत तरह की बात करते हैं। बात लोगों में बात है कि उन लोगों को कोई ना कोई बात चाहिए और लोग कहते हैं कि कहीं अगर बुलाया जा रहा है तो कहीं कोई धुआं उठ रहा होगा, ये लोग इस तरह की बात करते हैं। बहरहाल मामला भूपेश बघेल के नेतृत्व का था जो यथावत है और वही छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री होंगे, ये बात आज मीडिया में एक बार फिर दोहराई गई।